हे welcome back, मेरा नाम है Shuaib Shaikh और मैं आप सभी का feedwale में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको biofloc fish farm से हार्वेस्टिंग बताने वाला हूं। एक्चुअली ये एक पार्शियल हार्वेस्टिंग है। यहाँ पर इन्होंने कुछ मछलियों को अलग करके एक एक्स्ट्रा टैंक में डाल दिया है ताकि जब trader आए तो जितना माल बेचना है उसे सिर्फ उतना ही दिया जाए और निकालने में भी आसानी हो। अब यहाँ पर जो फिशेस को बेचा जा रहा है ना, ये मेरे हिसाब से एक अच्छी सेलेबल साइज नहीं है। 300 ग्राम, 400 ग्राम या 500 ग्राम की मछलियों को कभी नहीं बेचना चाहिए। पंगेशियस के लिए सबसे बेस्ट सेलेबल साइज होती है 700 ग्राम, 800 ग्राम या फिर 900 ग्राम की, क्योंकि पंगेशियस को 1 ग्राम से 400 या 500 ग्राम होने में बहुत टाइम लगता है, पर 500 ग्राम से 800 ग्राम होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। 300-400 ग्राम की मछलियाँ बेचने पे हमारा प्रॉफिट सीधा आधा हो जाता है। इसीलिए हमेशा कोशिश करना कि आप पंगास को 700 या 900 ग्राम के बीच बेच सको। अब एक अच्छी बड़ी साइज में लाने में कुछ लोगों को थोड़ा प्रॉब्लम होता है, जैसे कि जगह की कमी हो सकती है, उसको खिलाने के लिए पैसों की कमी हो सकती है, और बहुत से फार्मर्स को एक कॉमन प्रॉब्लम होता है, पैसों की अर्जेंट ज़रूरत। अर्जेंटली पैसा चाहिए, बहुत अर्जेंट चाहिए, पैसा चाहिए यार, वरना प्रॉब्लम हो जाएगा। ऐसा सोच के बहुत से फार्मर्स मछलियों को छोटी साइज में ही बेच देते हैं। याद रखना, ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है और बहुत बड़ा नुकसान है। हमेशा कोशिश करना कि आप मछलियों को बड़ी साइज में बेच सको, उसमें आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। अब बहुत से biofloc वालों को ये भी एक प्रॉब्लम होता है कि उन लोगों ने छोटे टैंक्स बना लिए और उन छोटे टैंक्स में ग्रोथ का इशू हो रहा है, तो ऐसे में आप साइड में तालाब बना लो, मछलियों के बच्चों को थोड़ा बड़ा करके आप उसको तालाब में डाल दो, फिर वहाँ उनको अच्छा ग्रोथ आएगा। बड़े पॉन्ड्स हो तो उसमें भी कर सकते हो, या फिर आप छोटे पॉन्ड्स बना के उसमें biofloc भी कर सकते हो। एक बात याद रहे, जितना बड़ा टैंक होगा या जितना बड़ा पॉन्ड होगा उतना ग्रोथ फास्ट आएगा। बहुत से लोग फ़ोन करके पूछते हैं कि ट्रेडर्स का नंबर दो, तो यहाँ पर स्क्रीन पे फारूक भाई का नंबर आ रहा है। अगर आप महाराष्ट्र से हो और आपको मछलियाँ बेचना है तो आप फारूक भाई से कांटेक्ट कर सकते हो। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे एक झटके में biofloc farm पर सारी मछलियाँ मर गई। वो वीडियो नहीं देखा हो तो ज़रूर देखना ताकि आपको ऐसा प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट वीडियो में विजय भाई और फारूक भाई biofloc के प्रॉब्लम्स और कुछ सीक्रेट शेयर करने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना और FeedWale को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसी यूजफुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। Thank you.